नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो SSC CHSL 2020 वाले जो एस्पिरेंट हैं जिनका डीवी 29 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आप लोग जानना चाहते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं, चाहे आप यूआर कैटेगरी के हैं, ओबीसी के हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, एससी एसटी या आप पीएच कैंडिडेट हैं, उसके अलावा एक्स सर्विसमैन हैं, तो जितनी भी कैटेगरी के बच्चे हैं उन सभी को इस सिंगल वीडियो से फ़ायदा होने वाला है और इस सिंगल वीडियो के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। उसके अलावा एक स्टूडेंट के दिमाग में ये भी डाउट आ रहा है कि जो post preference form है वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे उन्हें post preference form मिलेगा, क्योंकि ये भी आपको लेके जाना है, तो इसका भी आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए, विद इन 2 से 3 मिनट में मैं सारी बात अपनी कंप्लीट कर लूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए, जो मैंने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं वो सीक्वेंस में लिखे हैं, तो जिस कैटेगरी के आप होंगे उस हिसाब से आप समझ सकते हैं। जैसे क्या-क्या इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले आपको क्या ले जाना है, हाई स्कूल की आपकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट, दोनों चीज़ें, मार्कशीट सर्टिफिकेट। कुछ जो बच्चे हैं उनकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक में होगा तो एक से काम चल जाएगा, कुछ में अलग-अलग होगा, मार्कशीट अलग से होगी, सर्टिफिकेट अलग से होगा, तो दोनों आपको ले जाने हैं, वो भी ओरिजिनल आपको लेके जाने हैं, क्योंकि वहाँ पे आपका जो डॉक्यूमेंट्स है वो चेक होगा। तो हाई स्कूल की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, इंटर की मार्कशीट और सर्टिफिकेट, ये दोनों, ठीक है। ये इंटर तक तो मैंडेटरी है, सभी को लेके जाना है। उसके अलावा अगर आपके पास कोई हायर क्वालिफिकेशन है तो उसकी भी आप लास्ट सेमेस्टर जो है उसकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं, ठीक है। ओरिजिनल आईडी आपको ले जानी है, वो आपका आधार कार्ड भी हो सकता है, पैन कार्ड भी हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस भी हो सकता है, हो सकता है, सब कुछ, यानी कि ओरिजिनल आईडी आपको जरूरत पड़ेगी। उसके अलावा 4 से 5 आपको फोटोग्राफ्स अपने ले जाने हैं, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा post preference form आपको लेके जाना है। उसके अलावा आपको जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं उन सभी के 2 सेट बनवा लीजिए, 2 सेट फोटोकॉपी करवानी है और उनको सेल्फ अटेस्टेड करना। सेल्फ अटेस्टेड कैसे होगा, अपने आप को सिग्नेचर करने हैं और फिर नीचे डेट लिखनी है, ये आपका सेल्फ अटेस्टेड होगा। और सीक्वेंस में सबको स्टेपलर आप कर लीजिए, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं तो ओबीसी का सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लेके जाना है। अगर आप एससी एसटी के हैं तो उसका आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है। अगर पीएच हैं तो उसका सर्टिफिकेट लेके जाना है विद कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से हैं, और पीएच का सर्टिफिकेट तो अलग से आपका होगा, ठीक है। उसके अलावा अगर एक्स सर्विसमैन है तो आपको एनओसी लेके जानी है, ठीक है। आप कैसे समझ सकते हैं कि किन स्टूडेंट को क्या क्या लेके जाना है, जैसे अगर आप यूआर वाले हैं तो आपको हाई स्कूल की मार्कशीट, इंटर की मार्कशीट, ओरिजिनल आईडी और हायर क्वालिफिकेशन ये ले जा सकते हैं, ओरिजिनल होगा, और इसके दो दो सेट बनवाएंगे। उसके अलावा चार फो-, चार से 5 फोटो और post preference form और 2 सेट सभी के बना के ले जाने हैं। तो ये तो हो गया क्राइटेरिया आपका यूआर वालों का, ठीक है। अगर आप ओबीसी में आते हैं तो इसमें ओबीसी वाला और ऐड हो जाएगा। ओबीसी वालों को इनके साथ साथ ओबीसी का सर्टिफिकेट भी लेके जाना है। अगर आप एस ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो इन सब के इन सब के अलावा आपको ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट भी लेके जाना है। अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो इन सब के अलावा जो मैंने यहाँ दो सेट तक बताया, दो सेट बनाने आपको जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके, उसके अलावा एस सी एस टी का सर्टिफिकेट लेके जाना है। पी एच वाले भी इन सब के अलावा पी एच सर्टिफिकेट और कैटेगरी सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। एक्स सर्विसमैन है तो इन सब के अलावा एक्स सर्विसमैन वाले जो हैं वो एन ओ सी लेके जाएंगे। तो ये तो आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने। देखिए, हायर क्वालिफिकेशन अगर नहीं भी है, फिलहाल ये आपसे मैंडेटरी नहीं होगा। मैंडेटरी जो होता है वो इंटरमीडिएट तक होता है, क्योंकि इसकी जो क्वालिफिकेशन है मिनिमम वो इंटरमीडिएट है, ठीक है। तो इंटर तक के डॉक्यूमेंट्स आपके चेक होते हैं। अगर आप हायर क्वालिफिकेशन ले जाना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अदरवाइज अगर आपके इंटर तक के डॉक्यूमेंट्स हैं तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। उसके अलावा जिन बच्चों के जो नाम वगैरह में कोई दिक्कत आ रही है, या मदर नेम में कोई दिक्कत है, मिडिल नेम में कोई दिक्कत है, तो वो एफिडेविट अपना बनवा लें, ठीक है। एफिडेविट से उनका काम चल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं, अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं और वहाँ पे आपके जो मतलब जो आपका ईयर मांगा जाता है, जो मतलब वहाँ पे एसएससी को चाहिए, तो अगर वो आपका क्रूशियल ईयर नहीं है तो आपको वहाँ से पूछा जाएगा कि आप क्या एज ए जनरल काउंट होना चाहते हैं, तो वहाँ पे ही आप एक्सेप्ट कर लीजिए, हाँ एज ए जनरल हम काउंट होना चाहते हैं, ठीक है। तो ये हुई बातें, ठीक है, कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं। आप फिर समझ गए होंगे, मैं फिर से समझा देता हूँ कि आपको हाई स्कूल की मार्कशीट सर्टिफिकेट ओरिजिनल, इंटर की marksheet certificate original, original ID, उसके अलावा हायर क्वालिफिकेशंस थर्ड ईयर की आप मार्कशीट और सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं, चार से पाँच फोटोग्राफ, post preference form और इन जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं इन सभी के दो सेट आपको बनाने हैं, सेल्फ अटेस्टेड करने हैं, सिग्नेचर और डेट के साथ, ठीक है। उसके बाद अगर आप ओबीसी के हैं, ओबीसी कैटेगरी के हैं, तो इन सब के अलावा ओबीसी सर्टिफिकेट भी लेके जाएंगे। ईडब्ल्यूएस है तो इन सब के अलावा ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। तो अगर जिस कैटेगरी के आते हैं आप उस कैटेगरी का आप सर्टिफिकेट लेके जाना है आपको, ठीक है। ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं यहाँ तक ये सभी के लिए मैंडेटरी हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर सेवन तक जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए ये सभी के लिए मैंडेटरी हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि post preference जो फॉर्म है वो कहाँ से आपको मिलेगा। ये स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा डाउट आ रहा है। तो जो post preference form है आपका, पिछली बार 2019 की अगर मैं बात करूं तो 2019 में जब आपका एडमिट कार्ड निकला था तो एडमिट कार्ड के साथ ही आपका post preference form भी डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया गया था। तो जो आपका post preference form इस बार का निकलेगा वो आपके एडमिट कार्ड के साथ ही आएगा। एडमिट कार्ड जो है वो आपके डीवी से मे भी चार से पाँच दिन पहले आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो जिन बच्चों का उनतीस तारीख को है उनका डाउनलोड हो गया होगा और हो भी गया है। मैंने बात की है स्टूडेंट से, उनका जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। तो बाकी आपको सिटी इंटीमेशन पहले दिखा देता है कि कहाँ पे होगा, ठीक है।
तो post preference form के बारे में बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि कब, मतलब ये कहाँ से डाउनलोड करना है। तो एडमिट कार्ड जब आप अपना डाउनलोड करेंगे तो उसी में आपका ये भी निकल आएगा, ठीक है। जो इंस्ट्रक्शंस हैं जो एडमिट कार्ड में लिखे हैं उनको आप बहुत आराम से पढ़िए। बाकी डीवी को इतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको हाइप क्रिएट नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से नॉर्मली आपका डीवी हो जाएगा, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। उसके अलावा post preference form कैसे भरना है, तो स्टूडेंट से, किसी स्टूडेंट से मंगवा के, अगर आप लोगों में से किसी का आया है post preference form तो उसे आप मेरे पास भेज दीजिए। तो कौन-कौन से प्रेफरेंस आपको पहले देने हैं, किस तरीके से इसको भरेंगे, वो मैं आपको डिटेल में वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखा होगा तो आपके सारे डाउट क्लियर हो पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।